दोस्तों आज की जो Recruitment है वो टाटा स्टील में निकल के आ रही है और इसकी मैं कंप्लीट डिटेल देता हूं आपको। मेन चीज़ क्या होती है, Job मिले ना मिले लेकिन आपको उसके लिए प्रिपरेशन करना कंटिन्यू रखना होता है और किसी Job के लिए चाहिए क्या वो आपको पता होना चाहिए। और टाटा स्टील की जब मैं पूरी Job डिटेल आपको बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन उसकी दूंगा, तो उसी में आपको आइडिया लग जाएगा कौन सा सॉफ्टवेयर आपको आना चाहिए, क्या स्किल आपको होनी चाहिए, तो आप टाटा स्टील या वैसी एम एन सी कंपनीज में जा सकते हो। तो कंप्लीट वीडियो देखना। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आप एक और चीज़ सीखने वाले हो कि जो Site Engineer है या design engineer, उनमें से दोनों में से सबसे अच्छी Job किसकी है, कौन ओ, ओ, क्या सीखना चाहिए, क्या करना चाहिए, और साथ में जो टाटा स्टील में भी Job है वो किसके लिए, design engineer के लिए। तो दोनों मिक्स्ड वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है, तो ये इस वीडियो में आप Job के लिए भी अप्लाई कर सकते हो और सीखोगे भी काफ़ी चीज़ें। तो पहले मैं Job का आपको बता देता हूँ, फिर Site Engineer और design engineer का डिफरेंस, दोनों चीज़ें आपको बताऊंगा। तो जो सबसे पहली Recruitment है टाटा स्टील में वो आपके लिए, और टाटा स्टील में Job मिलना बहुत बड़ी बात है। स्ट्रक्चरल design engineer की Job है, एक ओपनिंग है, तीन Recruitment ऐसी हैं, मैं उनके बारे में बताता हूँ। दिल्ली Job लोकेशन रहेगी, चार से सात साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। Job डिस्क्रिप्शन क्या रहेगा, senior structural design engineer, function आपका सेंट्रल मार्केटिंग टीम और इंजीनियरिंग में रहेगा। और uh, अगर हम बात करें इसमें आपको काम क्या रहेगा, आपको इंश्योर करना है प्री और पोस्ट ऑर्डर स्ट्रक्चरल डिज़ाइन होंगे। एस एल ए ने जो कहा होगा, मतलब लगा लो क्लाइंट ने जैसे कहा वैसे आपको पूरा करना है। जो भी अप्रूवल्स होंगे ड्राइंग्स के वो क्लाइंट से आपको करवाने हैं as per S L A target. आपको फैब्रिकेशन ड्राइंग, आपको मैन्युफैक्चरिंग, साइट एग्जीक्यूशन और डिज़ाइन डेवलपमेंट, ये सब चीज़ें काम करनी रहेंगी। प्री ऑर्डर वर्क क्या रहेगा आपका, जो भी क्लाइंट कहता है वैसे आपको करवाना है। स्ट्रक्चरल फिजिबिलिटी आपको चेक करनी है, बेसिक जो भी प्रपोजल होंगे ड्राइंग के वो आपको देना है। पोस्ट वर्क क्या होगा, आपको स्ट्रक्चरल ड्राइंग करना है, जो भी फाइनल इनपुट्स आएंगे एस एल ए से या लेआउट से वैसा डिज़ाइन आपको बनाना है। फिर आपको जो भी स्ट्रक्चरल डिज़ाइन कैलकुलेशन होगी, ड्राइंग अप्रूवल होगा, थर्ड पार्टी से हो गया, आई I T से हो गया, हर जगह से आपको अप्रूव करवा के करवाना है। बीटेक आपकी civil engineering में होगी तो आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आपने एमटेक की है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, और चार्टेड इंजीनियर जो होगा उसको भी प्रेफरेंस दी जाएगी। मिनिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस किसमें आपका होना चाहिए, लाइट गॉज स्टील फ्रेम जो होते हैं, पीबी या स्ट्रक्चरल स्टील के बारे में। ऑटो कैड आपको आनी चाहिए, स्टैड आपको आना चाहिए, frame C A D, Pinnacle, L G S F software अगर आपको आता है इनमें से कोई भी तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। ये Job हो गई एक।
वैसे ही काफ़ी Recruitment है यार आपके लिए, वो भी मैं बता देता हूँ। फिर उसके बाद साइट इंजीनियर उसका जो डिफरेंस है वो होगा। एक और Job जो रहती है डिटेलिंग मैनेजर की, उसकी डिटेल मैं आपको करता हूँ। इसमें तीन से सात साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है और इसमें सीधा हम चलते हैं सॉफ्टवेयर एजुकेशन और सो, क्या मांगा हुआ है। दो साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए light light gauge steel structure P A B में, और इसमें आपको आना चाहिए, देखो डिटेलिंग इंजीनियर के लिए ऑटोकैड तो मस्ट हर एक के लिए चाहिए, सॉलिड वर्क चाहिए, ऑटोकैड इन्वेंटर चाहिए, Tekla and frame C A D detailer अगर आपको आता है तो एडवांटेज आपको रहेगी। आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, सिविल या मैकेनिकल आपने की होनी चाहिए, और बी टेक अगर आपने की है तो आपको प्रेफरेंस दीजिएगा, मतलब डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो जो आपको आना चाहिए ये सामने आप देख रहे हो, आपको बीओम जो रहता है या बी ओ क्यू रहता है वो आपको बनाना चाहिए, थ्री डी ड्राइंग्स, ये सब चीज़ें देखो, ये चीज़ें पढ़ा करो। जो Job आती है ये नहीं देखा करो एक्सपीरियंस नहीं है तो हमने अप्लाई नहीं करना है, बाकी चीज़ें भी मैटर करती हैं, वो चीज़ें देखनी होती हैं। जैसे ये Job है टेक्नोलॉजिस्ट एप्लीकेशन सपोर्ट ग्रुप, पाँच से बारह साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, और इसमें क्या Job रहती है मतलब वो देखते हैं। B tech M tech civil में आपका मांगा हुआ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इसकी भी पूरी डिटेलिंग पढ़ लो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, डायरेक्ट आप हमारी वेबसाइट पे पहुँचोगे, वहाँ जाके आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, अभी चलते हैं हम कहाँ पे, जो डिफरेंस मैं बताने वाला हूँ डिज़ाइन और साइट इंजीनियर में कौन सा आपको करियर ऑप्शन आपको चूज़ करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, वो सब चीज़ें बात करेंगे। तो शुरू करते हैं वो टॉपिक।
कंप्लीट कर ली, जहां civil engineering के बाद हमें Job क्या करनी है। दो मेन डिफरेंस आज बताऊंगा कि साइट इंजीनियर और design engineer का, क्योंकि मैं दोनों जगह काम कर चुका हूं, एज ए डिजाइनिंग इंजीनियर भी काम किया हुआ है और साइट इंजीनियर भी काम किया हुआ है। तो दोनों में से कौन सा अच्छा है, क्या क्या आपका स्कोप है, तो सब चीजें मैं बताऊंगा। सबसे पहले अगर आपको कोई भी फील्ड चूज करनी है, अगर आप civil engineering में हो, एक चीज माइंड में रखना कि आपका इंटरेस्ट किस में है। इंटरेस्ट मैटर करता है, अगर इंटरेस्ट नहीं होगा ना तो बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी। मैं बताता हूं क्यों दिक्कत आएगी। इंटरेस्ट मेरा साइट इंजीनियर ही था स्टार्ट से, लेकिन आ, मैं एज ए साइट इंजीनियर जब ज्वाइन किया, फील्ड पे पहुंचा, तो उसके बाद एक दो साल बाद मैंने स्विच किया डिजाइनिंग में कि मैं design engineer का काम करूंगा। लेकिन जब वहां मैं डिजाइनिंग में पहुंचा, सॉफ्टवेयर एक दो सॉफ्टवेयर मैं बताऊंगा कौन कौन सा सॉफ्टवेयर आपको आना चाहिए डिजाइनिंग में और किस Job के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर काम आता है। मैं एक दो सॉफ्टवेयर सीखा, मैं पहुंचा साइट ऑफिस में, मतलब बढ़िया सही था, साइट इंजीनियर से उनकी लाइफ अच्छी है, मैं बताऊंगा आगे क्यों अच्छी है। पहुंच के ऑफिस में काम करना स्टार्ट किया, लेकिन जब जो सिटिंग चाहिए वो सिटिंग मेरे अंदर नहीं थी, मैं बैठ के काम नहीं कर सकता। सबसे पहले माइंड में यही चीज रखना, अगर आपको फील्ड ऑफिस वर्क में जाना है तो सिटिंग पावर अच्छी होनी चाहिए। अगर सिटिंग पावर अच्छी नहीं है तो ऑफिस Job में मत जाना, फंस के पागल हो जाओगे, तो फिर फील्ड पे चले जाओ। अगर सिटिंग अच्छी है तो फिर अंदर घुसो, अभी इनका कंपैरिजन करते हैं, फिर आप इजीली चूज कर सकते हो। तो कंपैरिजन के लिए सबसे पहले आ, हमारा जो क्वालिफिकेशन है उस पे उस बेसिस पे देखते हैं। आपका डिजाइनिंग फील्ड कैसा था, मतलब आपको डिजाइन ऐसे स्ट्रक्चर एनालिसिस ये सब्जेक्ट कैसे लगते थे। अगर अच्छे लगते थे तो आप डिजाइनिंग का सोच सकते हो, ये भी माइंडसेट एक रख सकते हो। दूसरा, अगर आपको कंक्रीट टेक्नोलॉजी, थ्योरेटिकल चीज़ें जहाँ जो प्रैक्टिकल टेस्ट किए जाते हैं उसमें ज़्यादा मज़ा आता था तो आप फील्ड में जाइए, फील्ड में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। मेरे ख्याल में फील्ड में सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। अभी रियल स्टडी बेस इसका हम एनालिसिस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कंफर्ट को लेके ही देखते हैं। साइट इंजीनियर की Job कंफर्ट लेवल से बहुत ज़्यादा दूर है। आपको डेली बारह से पंद्रह घंटे काम करना है, आपको टफ Job रहेगी, सोशल लाइफ खत्म हो जाती है और टाइम कोई नहीं है, टाइमिंग कोई नहीं है। लेकिन डिजाइनिंग में अगर हम बात करें, कंफर्टेबल वर्क है, प्रॉपर टाइमिंग रहेगी। आप सुबह नौ बजे आओ, शाम को छः सात बजे चले जाओ, ये मोस्टली रहता है। मतलब हर एक प्रोजेक्ट में ऐसा नहीं होगा, लेकिन अगर हम एवरेज देखें, एवरेज में design engineer का कंफर्टेबल वर्क है। साइट वर्क डेली जाना पड़ेगा और साइट वर्क में क्या होता है, डेली आपको एग्जीक्यूट करने जाना पड़ेगा, नहीं तो आपकी लेबर बैठ के ये हो गया। लेकिन डिजाइनिंग में बाई चांस अगर आप नहीं जा पा रहे हो, आप कहीं और बैठ के वो काम कंप्लीट कर सकते हो, आपको छुट्टी मिल सकती है, लेकिन साइट इंजीनियर को पहुंचना ही पहुंचना है। तो डिजाइनिंग में एक और ये मतलब अच्छी चीज है। Site as a site engineer आप पार्ट टाइम Job नहीं कर सकते, कोई भी फ्रीलांसिंग नहीं कर सकते, टाइम ही नहीं होगा फ्रीलांसिंग करने के लिए। लेकिन आप इसमें डिजाइन इंजीनियरिंग में फ्रीलांसिंग कर सकते हो, पार्ट टाइम Job कर सकते हो। आप अपनी Job खत्म करके एक फर्म खोल लो, शाम को छः सात बजे वहां बैठो, वहां भी काम कर सकते हो। मतलब खुला काम है, बहुत ज्यादा काम है अगर डिजाइनिंग में आते अगर आते हो। और यहाँ अगर डेली के काम की बात करें, कोई मतलब बेइज्जती तो नहीं कर रहा साइट इंजीनियर की, इसमें एक दो जो जो चीजें अच्छी हैं वो है पैशन और सैलरी थोड़ी बहुत हो जाती है फ्यूचर में आगे, मैं आगे बताता हूँ, और इतना वो डिमोटिवेट नहीं होना। सात डेली सात दिन काम करना पड़ता है। और design engineer का मैंने देखा है मोस्टली कि पाँच से छः दिन काम रहेगा, एक दो दिन छुट्टी रहती ही रहती है। ये अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मैं, पूरा पूरा ये नहीं कि डिज़ाइनिंग कम्युनिटी और साइट इंजीनियरिंग कम्युनिटी की कोई बात रख रहा हूँ, ठीक है। और अगर हम बात करें, एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, जो design engineer है वो डिज़ाइन इंजीनियर मेरे ख्याल में एक अच्छा डिज़ाइन इंजीनियर तब तक नहीं बन सकता तब तक उसने एक फील्ड पे काम नहीं किया है। अगर वो साइट इंजीनियर नहीं रहा है थोड़े साल तक, एक दो साल तक, वो अच्छे से नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमें डिज़ाइनिंग में चाहिए इमेजिनेशन पावर, काफ़ी चीज़ें चाहिए। सॉफ्टवेयर के दम पे अगर आप प्लान बनाओगे, ड्राइंग्स बनाओगे, तो वो उतनी आ, मतलब एग्जीक्यूटेबल नहीं बनती कि जो अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगी, वो वैसी नहीं बनती, तो आपको वो करना पड़ेगा। और साइट इंजीनियर या फील्ड Job में अगर हम देखें तो आपकी फिजिकल बॉडी का बहुत उधर होगा, मतलब फिजिकल बॉडी स्ट्रॉन्ग चाहिए भाई, वहाँ दौड़ना पड़ेगा, करना पड़ेगा, तीन चार किलोमीटर चल रही हो, ये सब चीज़ें देखनी होंगी। लेकिन वहाँ पे जैसे डिजाइनिंग फील्ड में बताया, आपका दिमाग काम करना चाहिए अच्छी खासा।
और सिटिंग पावर अच्छी चाहिए, तो आप फाड़ के रख दोगे डिजाइनिंग फील्ड में। फिर हम बात करें एज ए Site Engineer, जब साइट पे जाओगे तो आपको इंटर्नशिप मतलब थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। और आ, मैं साइट इंजीनियर का, लेकिन प्लानिंग में इसमें सॉरी डिजाइनिंग में क्या है, Job ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा है। जिस टाइप का आपके सॉफ्टवेयर सीखा होगा थोड़ा बहुत, आ, उसमें क्या है, सॉफ्टवेयर मैटर करते हैं ज़्यादा डिज़ाइनिंग में। अगर हम बात करें तीन चार Job जो मोस्टली रहती हैं, प्लानिंग की भी रहती है, थ्री डी विजुअलाइजेशन की रहती है, स्ट्रक्चरल डिज़ाइनिंग की रहती है, बीम कोऑर्डिनेटर की रहती है, ये सब जॉब्स आप देखने को देखोगे डिज़ाइनिंग में। और इसमें अगर ऑटो कैड आती है तो आप प्लानिंग वगैरह ये सब चीज़ें कर सकते हो, प्लानिंग में घुस सकते हो। फिर अगर आपको सॉफ्टवेयर आता है Revit architecture, three D X Max, Google SketchUp, तो आप थ्री डी विजुअलाइजेशन कर सकते हो, मतलब इसमें इस फील्ड में जा सकते हो। ये अलग टाइप की जॉब्स जो रहती हैं डिजाइनिंग में। स्ट्रक्चरल डिजाइनर अगर है तो उसको सैप टू थाउजेंड उसको आना चाहिए, ई टैब भी उसको आना चाहिए, स्टैड प्रो आना चाहिए, आर सी डी सी आना चाहिए। तो बीम कोऑर्डिनेटर के लिए तो बीम सीखना पड़ेगा। तो ये जो जॉब्स हैं इनमें अगर सॉफ्टवेयर सीख लिया, थोड़ी बहुत इंटर्नशिप कर ली तीन चार महीने की किसी कंपनी में बिना पैसे के भी, तो काम बन सकता है, ठीक है। लेकिन इसमें मेरे ख्याल में Job काफ़ी ज़्यादा कम है as compare to execution field. Site engineers की जॉब्स निकलती रहती है, कोई भी छोटा मोटा काम रहेगा साइट इंजीनियर की Job रहेगी। लेकिन जो डिज़ाइनर की Job है वो कम आती है। कोई बड़ी फर्म होगी या एम एन सी कंपनी होगी तो वो डिज़ाइनर खुद हायर करते हैं, बाकी डिज़ाइनर की जॉब्स कम निकलती हैं। सैलरी की अगर हम बात करें, सैलरी जो स्टार्टिंग में साइट इंजीनियर की कम रहती है, सॉरी साइट इंजीनियर की ज़्यादा रहती है स्टार्टिंग में, डिज़ाइनर की कम रहती है। लेकिन फ्यूचर के साथ, एक्सपीरियंस के साथ डिज़ाइनर की सैलरी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि वो परसेंटेज लेने लग पड़ते हैं, जितना टोटल कॉस्ट होगा उसका दो परसेंट दस परसेंट ऐसे हिसाब से रहता है। बाकी साइट इंजीनियर की प्रमोशन जब रहेगी, वो बिल्डिंग तक पहुंच गए हैं, सीनियर साइट इंजीनियर पहुंच गए, तो सैलरी कम रहती है डिज़ाइन डिज़ाइनर से, ये चीज़ देखी गई है। फिर हम बात करें, Job काफ़ी ज़्यादा रिस्की है किसकी, साइट इंजीनियर की। टनल वगैरह में चल जाओ, लाइफ ख़त्म होने वाली होती है। जैसे रिसेंट में एक टनल में काम कर रहा था जब, तो जिस दिन मैंने Job छोड़ी मेरी जगह दूसरा इंजीनियर आया, विद इन टू डेज उसके आ, मतलब ब्लास्टिंग चल रही थी तो उसके एंकल पे पत्थर गिरा और उसका एंकल टूट गया। तो रिस्क बहुत ज़्यादा है। वैसे बिल्डिंग में भी रिस्क है, रोड में भी, इसमें भी, लेकिन डिज़ाइनिंग में इतना ज़्यादा रिस्क नहीं रहता। एक दो विजिट्स रहती हैं, ज़्यादा विजिट्स वहाँ नहीं रहती हैं। इसमें अगर आपको फील्ड में जाना है, फील्ड का मज़ा क्या है, क्योंकि काफ़ी बच्चे डिमोटिवेट हो गए होंगे कि सर ने क्या बता दिया। ये फील्ड में मज़ा ये है, वहाँ पे इतना स्ट्रेस नहीं रहता है। इसका जो मेंटली स्ट्रेस रहता है स्टार्टिंग में रहेगा, एज ए साइट इंजीनियर रहेगा कि जो वर्क प्रेशर है कि आज ही आज ख़त्म करके, तो जब एक बार एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप वो हैंडल कर लोगे, वो चीज़ अच्छी है। सैलरी थोड़ी अच्छी हो जाएगी, एक अच्छे लेवल पे पहुंच जाओगे, तो काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आप एग्जीक्यूशन फील्ड में जाके कुछ होगा नहीं। वैसे ही डिज़ाइन मतलब एक्सपोजर बहुत एक्सपोजर बहुत है और ऑप्शंस बहुत है फील्ड Job में, और डिज़ाइनिंग में ऑप्शंस कम है, Job ज़्यादा जल्दी नहीं मिलती। तो ये चीज़ भी है, खुद की फर्म्स खोल सकते हो। और अभी आइडिया लग गया होगा, अभी मैं अलविदा लेता हूँ, लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।